हो गया लाइव? कमेंट्स लगा दीजिए, कमेंट्स करिए बच्चों एक बार जल्दी से। ठीक है ठीक है, कमेंट्स करिए जल्दी से एक बार, बताइए। नमस्कार नमस्कार, स्वागत है आपका अपनी अपनी एप्लीकेशन competition guru पर, सबका स्वागत है। दोस्तों हम पढ़ाने जा रहे हैं आपको number system और number system का चौथा क्लास है। आज की क्लास के अंदर हम unit digit को आपको पढ़ा रहे थे, लेकिन आज के इस सेशन के अंदर हम ऐसे सवालों की बात करेंगे जहां पे unit digit फैक्टोरियल वैल्यूज़ के आधार पर पूछा जाता है। कल मैंने आपको थोड़ी चीज़ें बताई थी, लेकिन उसके बावजूद भी आपको कुछ संशय आपके रहे। मैं जैसे कि आपके कमेंट्स देख रहा था, तो आप सारे के सारे लोग बहुत ध्यान से एक बार इस चीज़ को समझेंगे। मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, unit digit, unit digit मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। unit digit यानी इकाई अंक, और इकाई अंक में मैं आपको सारा साइक्लिसिटी के माध्यम से तो कंप्लीट करा चुका था, और मैं आपको लेके चल रहा था कहाँ पे, मैं आपको लेके चल रहा था फैक्टोरियल पे। फैक्टोरियल, फैक्टोरियल, फैक्टोरियल का मतलब क्रमगुणित, फैक्टोरियल का मतलब होता है बच्चे क्रमगुणित। तो मैंने आपको इसमें दो इंपॉर्टेंट बातें बताई। पहले तो मैं ये भी आप एक बार दोबारा बता देता हूँ कि होता क्या है। जैसे आपको लिखना है एक्स फैक्टोरियल, तो एक्स फैक्टोरियल आप ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं एक्स फैक्टोरियल। अब मैंने आपको क्या इंपॉर्टेंट बात बताई, जैसे अगर फैक्टोरियल वन लिखा हुआ है तो इसका वैल्यू वन, फैक्टोरियल टू लिखा हुआ है तो इसका value two into one, factorial three लिखा हुआ है तो इसका value three into two into one, ऐसे करके, है ना। अगर कहीं पे फैक्टोरियल फोर लिखा हुआ है तो four into three into two into one, ऐसे कहीं पे फैक्टोरियल फाइव लिखा हुआ है तो five into four into three into two into one, यानी किसी भी चीज़ का जो फैक्टोरियल वैल्यू होता है उस संख्या से चालू करके और उसको ओपन करते हुए कहाँ तक ले जाओ, वन तक ले जाओ, वही उसका फैक्टोरियल मान कहलाता है। अब मैंने आपको दो बातें यहाँ पे बताई हैं। मैंने क्या बातें बताई हैं, मैंने आपको एक बात तो ये बताई इसमें इंपॉर्टेंट वाली, फर्स्ट इंपॉर्टेंट बात के तीन से बड़े, तीन से बड़े सभी फैक्टोरियल वैल्यू, सभी फैक्टोरियल मान, सभी फैक्टोरियल वैल्यू चार से पूर्णतः विभाजित होते हैं, चार से पूर्णतः विभाजित होते हैं। एक तो मैंने ये वाली बात बताई आपको, चार से पूर्णतः विभाजित होते हैं। All factorial values which are greater than three is fully divisible by four. जैसे कि क्यों, क्योंकि तीन से बड़ा जो भी फैक्टोरियल वैल्यू होगा उसमें चार मौजूद होगा। जैसे यहाँ भी चार है, तीन से बड़ा है, तीन से बड़ा है, इसमें चार मौजूद है, तीन से बड़ा ये, इसमें भी चार मौजूद है।
ऐसी फैक्टोरियल अगर छः लिखा होता तो उसकी वैल्यू भी छः इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक। आप जानते हैं कि अगर छः में भी आप देखोगे तो चार मिलेगा, सात में भी देखोगे तो आगे चल के चार गुणा में आएगा ही आएगा। और जो संख्या चार की गुणज है, भाई ये वाली संख्या चार से पूर्णतः विभाजित होगी नहीं होगी? भाई चार से अगर भाग दोगे तो ये चार जब इसमें ऑलरेडी मौजूद है तो पूरी तरीके से कट जाएगी, जीरो शेषफल देगी। तो वही मैं आपको बता रहा हूँ कि तीन से बड़े सभी फैक्टोरियल वैल्यू चार से पूर्णतः विभाजित होते हैं। यानी कि अगर कोई फैक्टोरियल वैल्यू तीन से बड़ा है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने कहा तिरसठ, और तिरसठ फैक्टोरियल में चार का भाग आप देंगे तो कितना शेषफल आएगा? तो आपका शेषफल जीरो आएगा। आपका शेषफल कितना आएगा? जीरो आएगा। आप ये मत देखो चार से तिरसठ नहीं कट रहा, तिरसठ का मान तिरसठ नहीं है, तिरसठ का मान है तिरसठ गुणा बासठ गुणा इकसठ गुणा साठ, ऐसे करके आगे एक तक। वो जो भी बहुत बढ़िया उत्तर आएगा वो चार से पूरी तरह कटेगा। ये बात मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे अगर कहीं पर लिखा हुआ है फोर्टी वन फैक्टोरियल, चार से कटेगा, पूरा कटेगा, और शेषफल कितना देगा? जीरो देगा। ये वाली बात एक तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट वाली बताई। दूसरी क्या चीज़ वो मैं आपको अभी बताने के लिए जा रहा हूं। दूसरी क्या बात है कि बच्चे चार से बड़े जितने भी फैक्टोरियल हैं, चार से बड़े जितने भी फैक्टोरियल हैं, इनका सभी का इकाई का अंक जीरो होता है। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि सभी में पाँच भी आएगा, सभी में दो भी आएगा। पाँच दूनी कितने होते हैं? दस होते हैं। और जब पाँच दूनी दस हो गया और दस में आप फिर किसकी भी गुणा कर लो, किसी भी पूर्ण संख्या की गुणा कर लीजिए दस में, उत्तर के लास्ट में जीरो ही होगा। उत्तर के लास्ट में जीरो ही होगा का मतलब ये है कि उत्तर के लास्ट में जीरो ही होगा का मतलब ये है कि उस संख्या का इकाई का अंक जीरो होगा। भाई पाँच और दो इसमें भी आएगा, पाँच दूनी दस। अब बाकी किसी की भी गुणा कर लो, दस की गुणा करोगे तो आखिर में जीरो आ ही जाना है। बोलो यस और नो। भाई आपके पास में कितनी भी गुणा आ जाए, तीन एक दो सात गुणा पाँच, और इसमें दस की गुणा कर लो तो इससे क्या फर्क पड़ेगा? इसका जो भी उत्तर आएगा उसका इकाई का अंक जो भी होगा लास्ट में जीरो जरूर आएगा। ये बात मैं आपको बताना चाहता हूं इस बात के माध्यम से। क्या चीज मैं लिखता हूं आपके आगे कि तीन से, तीन नहीं, चार से बड़े, चार से बड़े सभी फैक्टोरियल वैल्यूज, चार से बड़ी सभी फैक्टोरियल वैल्यूज का इकाई अंक, इकाई अंक मतलब unit digit, इकाई अंक शून्य यानी कि जीरो होता है। इकाई अंक शून्य यानी कि जीरो होता है। जैसे कि अगर आपसे कह रहा है फैक्टोरियल तेईस, तो इसका इकाई अंक अगर आपसे कहे तो इसका इकाई अंक कितना होगा? इसका इकाई अंक जीरो होगा, क्योंकि ये तीन से चार से बड़ा है और इसमें पाँच गुणा दो इंक्लूड होगा और इसकी उत्तर जो आएगा, इसका जो आंसर आएगा उसमें लास्ट में जीरो होगा। इसका unit digit बिना देखे आप जीरो लगा सकते हैं। तो ये दोनों बातें आपको क्लियर हुई कि नहीं हुई? तीसरी बात वो क्या है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। चलिए भाई, आप जानते हैं तीसरी बात के रूप में कि फैक्टोरियल छः, मान के चलो इसका वैल्यू कितना होता है, आप कहेंगे सर छः इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक। मैं कहूँ फैक्टोरियल पाँच, आप कहेंगे सर पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक। ये वैल्यू आपको जो दिखाई दे रही है क्या इसके जगह रख सकते हैं? आपने कहा क्यों नहीं रख सकते सर?
छः फैक्टोरियल पाँच, आप इसको ऐसा कर सकते हैं, बोलो यस और नो। भाई इसके स्थान पर आप उठा के ये वाली वैल्यू रख सकते हैं ना, रख सकते हैं, छः इंटू फैक्टोरियल पाँच कर सकते हैं। फिर इसको आगे क्या कर सकते हैं, छः इक्वल्स टू छः इंटू, इसमें से अगर पाँच को भी आप इंक्लूड कर लोगे तो इस वाली चीज़ को आप फैक्टोरियल चार कर सकते हैं, यानी इसको आप तीस फैक्टोरियल चार कर सकते हैं। जैसी ज़रूरत होगी वैसा काम करोगे। यानी मैंने आपको एक बात क्या बता दी इंपॉर्टेंट वाली कि factorial n equals to n बाहर निकाल दो तो एन माइनस वन बच जाएगा, या जैसी आपको ज़रूरत पड़े, या आप ऐसे भी कर सकते हो एन, अब एन माइनस वन को भी बाहर निकाल लो तो यहाँ पे एन माइनस टू बच जाएगा, है ना। ये वाली बात भी है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। फैक्टोरियल के unit digit के सवाल जितने भी आप करोगे इनसे अलग नहीं जाएगा। क्या सवाल हो सकते हैं मैं सबकी चर्चा करूंगा। एक बार इतना लिखो आप जल्दी से, एक बार बच्चे सारे लोग इतना लिखो जल्दी से, बहुत गजब की बात है, इंपॉर्टेंट बात है, पेपर में आ सकने वाली चीज़ें हैं और ऐसा आपको कम आता है इस वजह से और मेरा बढ़ाने का पढ़ाने का ज़्यादा इसका दायित्व बन जाता है। एक बार इसको लिखो जल्दी से। मैंने क्या क्या बातें बताई, एक तो मैंने आपको समझाया कि फैक्टोरियल वैल्यूज़ आखिर क्या चीज़ हैं, तो फैक्टोरियल वैल्यू आपको यहाँ से समझ में आया। दूसरा मैंने कहा ये वाली बात बहुत गजब की इंपॉर्टेंट है एकदम से कि तीन से बड़े सभी फैक्टोरियल वैल्यूज़ चार से पूरी तरह विभाजित होते हैं। एक ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट, चार से बड़ी सभी फैक्टोरियल वैल्यूज़ का इकाई का अंक जीरो होता है। और एक सबसे बड़ी मुख्य बात ये वाली भी है, ये वाली बात भी इंपॉर्टेंट है बच्ची, ये वाली बात भी इंपॉर्टेंट है। तो हमको केवल क्या क्या याद रखना है, हमको केवल हमको केवल एक तो ये याद रखना है, वन मैंने लगाया यहाँ पे वन, ये वाली बात, दूसरी ये वाली बात, तीसरी ये वाली बात और चौथी ये वाली बात। अगर चारों बातें हमको आ गई तो फैक्टोरियल खत्म हो जाएगा। बोलो क्लियर है बच्चे? एक बार लिख लो इसको जल्दी से, एक बार सारे लोग इसको जल्दी से लिखिए, मैं सवाल कराता हूं इसके। हटाएं क्या? आपने कह दिया जी सरकार हटा दीजिए, हम इसको हटा देते हैं, सब लोग आ जाओ ध्यान से, सब लोग ध्यान, इसको हटा देना, सब लोग आ जाओ ध्यान से, सब लोग ध्यान से आ जाओ। इसके सवाल कराना चालू करेंगे, सवाल कराना इसके चालू करेंगे, सभी पे आधारित क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे, सभी पर आधारित क्वेश्चन। अब मैं type one, type two, type three और टाइप फोर, चारों टाइप्स पे कैसे सवाल आता है, चारों टाइप्स का सवाल करा के बताता हूं, चारों टाइप्स का सवाल करा के बताता हूं। चारों जो मैंने इंपॉर्टेंट बात बताई है इन पे पेपर में सवाल आते हैं, हम कैसे सोल्व करेंगे वो हम मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। देखो पहले टाइप पे बड़ा बेसिक सा सवाल आएगा, पहला टाइप बड़ा बेसिक है, आपसे सीधा क्वेश्चन कर देगा फैक्टोरियल चार का unit digit बताओ, का इकाई अंक बताओ, इकाई अंक कितना होगा। तो हमको क्या कर लेना है, चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक, तीन दूनी छः चौक चार, यही हमारा उत्तर है, यही हमारा यही हमारा आंसर है। ठीक है भाई, क्यों? क्योंकि चार तीन बारह दूनी चौबीस ही तो उत्तर आएगा। चौबीस का इकाई अंक कितना है, चार। हमको इकाई अंक लिखना होता है केवल, इतनी बात समझ में आई। ये पहला टाइप है, बस खत्म। दूसरा टाइप का सवाल क्वेश्चन में लिखता हूं, बस इसमें इतना ही पूछेगा आपसे, इकाई अंक बताओ, और आता भी नहीं है पेपर में, दूसरे टाइप से आना चालू होगा सवाल।
दूसरा मैंने आपको ये बताया था कि तीन से बड़े जितने भी फैक्टोरियल हैं वे पूरी तरह चार से विभाजित होते हैं। अब जैसे सवाल आ गया दो तीन आठ पे पावर फैक्टोरियल तेईस, ये क्वेश्चन आ गया। अब मैंने आपको कल एक बात बताई थी कि प्रत्येक संख्या का साइक्लिसिटी चार तो होता ही है, यानी कि अगर आपको किसी संख्या का इकाई का अंक निकालना है तो उसकी जितनी भी घात है उसमें चार से भाग करके शेषफल जो बचेगा उसको आप इसके स्थान पर रिप्लेस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं क्या कह रहा हूं आपसे, जैसे मान के चलो अट्ठाईस पे पावर होता पच्चीस, तो मैं क्या करता, इस पहले तो इसको मैं ये कर लेता कि आठ पे पावर पच्चीस, क्योंकि मेरे को इकाई के अंक से ही मतलब है, इससे कोई मतलब नहीं है, तो आठ पे पच्चीस। अब मैं आठ पे पच्चीस को हटा के कर देता आठ पे घात एक, क्यों? क्योंकि पच्चीस में चार का भाग करोगे तो एक शेषफल आएगा। अब एक शेषफल आएगा तो आठ पे घात एक और हमारा उत्तर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। जैसे सत्ताईस पे पावर होती चौंतीस, तो मैं लिख देता सात पे पावर इसको चौंतीस में चार का भाग लगा लो, चार अट्ठे बत्तीस, दो बचा, सात सत्ते उनचास, इकाई का अंक आ जाता नौ। ये वाली बात तो मैं आपको सिखा चुका हूं ऑलरेडी। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं बच्चे इस ध्यान से सुनो, जब आप इसमें चार का भाग लगाओगे, पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसका मतलब मेरे को तो ये चीज़ निकालनी है, ठीक है, इस तेईस से कोई मतलब नहीं मेरे को, आठ से मतलब है केवल। अब मैं तेईस में जब चार का भाग लगाऊंगा तो शेषफल बचता है कितना, तीन, लेकिन फैक्टोरियल तेईस में अगर चार का भाग लगाऊंगा तो ये शेषफल बचेगा जीरो, और जीरो ना लिख के कितना लिखना है, चार लिखना है। क्यों? क्योंकि मैंने कहा तीन से बड़े सभी फैक्टोरियल चार से पूरी तरह कटते हैं, इसका मतलब फैक्टोरियल तेईस चार से पूरा कटता होगा, पूरा कटता होगा तो शेषफल कितना बचेगा, जीरो बचेगा। लेकिन जीरो नहीं लिखते, चार लिखते हैं। क्यों लिखते हैं मैं बता देता हूँ भाई। मान के चलो सोलह में आपसे चार को भाग करना पड़ जाए तो शेषफल आप कितना कहेंगे सर, जीरो आएगा। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ आपसे, मैं ये कह रहा हूं बच्चे पूरा मत काट, चार चौक सोलह मत कर, चार तिया बारह कर ले और चार शेषफल बचा दे। यानी कि जीरो शेषफल बचने का अर्थ ये है कि चार शेषफल भी लिख सकते हो, आठ शेषफल भी लिख सकते हो। तो हमने कितना शेषफल बचा लिया, आ, चार बचा लिया, क्योंकि जीरो लिख देते तो उत्तर ही नहीं आता, फिर तो आठ पे घात जीरो और एक उत्तर हो जाता, वो गलत हो जाता। तो आठ पे घात चार का मतलब आठ गुणा आठ गुणा आठ गुणा आठ, आठ अट्ठे चौंसठ का चार, आठ अट्ठे चौंसठ का चार, चार चौक सोलह का छः, ऐसे करके हमारा उत्तर आ गया छः इस सवाल का। एक ये बात मैंने इंपॉर्टेंट आपको बताई, इस पे और क्या सवाल हो सकता है इस पे, और ये भी सवाल मैं एक अच्छा सा क्वेश्चन इस पे लिखे देता हूं इंपॉर्टेंट सा, कि भैया दो तीन दो पे पावर फैक्टोरियल एक सौ तेईस और प्लस दो तीन नौ पे पावर फैक्टोरियल एक सौ अट्ठाईस, इसका इकाई का अंक हमको निकालने के लिए पूछ रहा है। कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो बच्चे, ध्यान से। भाई आप हर एक संख्या का इकाई का अंक आप निकालना चाहते हैं तो चार वाली साइक्लिसिटी रूल अप्लाई करो, सारे सवाल हो जाएंगे। अब इसमें मैंने क्या किया कि दो पे पावर 123 था, इसको हटाओ, तीन से बढ़ाए सीधा चार लिखो, ऐसे यहाँ पे नौ पे पावर सीधा चार लिखो, ये हो गया दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह का छः, ऐसी हो गया नौ ने इक्यासी, नौ ने इक्यासी, एक एकम एक, छः और एक उत्तर आ गया सात, और यही हमारा उत्तर है। ये एक क्यों आया या आप ये देख लीजिए, नौ इंटू नौ इंटू नौ इंटू नौ, इन दोनों का कितना आया? एक आया, इन दोनों का भी एक आया और एक एकम एक आ गया। ठीक है, ऐसे करके ये सवाल हमारा बना है। सबको समझ में आना चाहिए इकाई का अंक कैसे निकलेगा इस फैक्टोरियल का। ये वाली बात यहाँ पे समाप्त हुई। बोलो समझ में आई आपको? बिल्कुल पक्का तरीके से समझ में आया होगा, कोई भी डाउट नहीं बन रहा होगा। ये बात समझ में, अगर मान के चलो उत्तर यहाँ पे माइनस होता और ये उत्तर आपका माइनस में आ रहा होता तो उत्तर में दस जोड़ देते, वो मैंने कल आपको बात बताई थी, उसको मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा। ठीक है, इसको हटाते हैं। चलिए सब लोग बहुत ध्यान से आ जाओ, बहुत ध्यान से आ जाओ बच्चे, बहुत ध्यान से आ जाओ, सारे लोग बहुत ध्यान से आ जाओ। तीसरे वाले टाइप की मैं बात करता हूं, फिर मैं डिविजिबिलिटी रूल चालू करने जा रहा हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। तीसरे टाइप पे आ जाओ। मैंने तीसरे टाइप में आपको क्या बताया कि चार से बड़े जितने भी फैक्टोरियल होते हैं सबका इकाई का अंक जीरो होता है। उस पर क्या सवाल हो सकता है पेपर के अंदर, देखो ध्यान से, क्वेश्चन आ गया। Factorial one, factorial two, factorial three, factorial four plus up to that dash plus factorial सौ का इकाई का अंक कितना होगा? का इकाई का अंक, का इकाई का अंक कितना होगा, ये सवाल है। का इकाई का अंक कितना होगा, ये करके सवाल आ गया। मान के चलो पेपर के अंदर, कैसे करोगे जल्दी से बताओ हमें, जल्दी से बोलो बच्चे, जल्दी से उत्तर बताइए इस बात का, कितना उत्तर आएगा। सब लोग बोलिए जल्दी से, बोलो सब लोग इसका उत्तर बोलो। One two three four five up to that dash factorial hundred तक कितना इकाई का अंक आएगा, बोलो जल्दी से उत्तर बताइए। आपका उत्तर हम जल्दी से सुनने के लिए बेताब हैं, लालायित हैं। आप कितना जल्दी उत्तर बताएंगे, चलिए जल्दी से सब लोग स्पीड में आंसर देखो, ध्यान से आ जाओ बच्चों। आपसे क्या कह रहा है, आपसे कह रहा है factorial one, factorial two, factorial three, factorial four, factorial five up to that dash factorial hundred, यानी कि छः सात आठ सब कुछ है बीच में। इसका इकाई अंक कितना आएगा, एक ही आएगा। इसका कितना आएगा, दो आएगा। इसका तीन दूनी छः आएगा। इसका चार छिंग चौबीस चार आएगा। इसका कितना आएगा, जीरो आएगा। इन सब का जीरो आएगा, इन सब का जीरो इकाई का अंक आएगा। भाई मैंने बताया चार से बड़े सभी फैक्टोरियल का इकाई का अंक जीरो होता है, ये बात समझाई मैंने आपको। भाई चार से बड़ा जो भी होगा उसमें पाँच और दो की मल्टीप्लाई हो रही होगी, इस कारण से सबका जीरो हो जाएगा। अब जब सबका इकाई का अंक जीरो है तो इन सबको जोड़ भी लो तब भी उत्तर जीरो ही आएगा इकाई के अंक के रूप में। अब छः और चार दस, ये भी जीरो हो गया, हमारा बचा कितना, तीन बचा, यही उत्तर है। भाई इनको जोड़ेंगे सबको तो हमारा उत्तर कितना आएगा, तीन आएगा। इसको जोड़ भी लो, छः चार दस दो बारह और एक तेरह में भी तो तीन ही रहा ना, तो जहाँ जीरो हो जाए उसको हटा दो, उसको जोड़ने का कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि जीरो में तो कुछ भी जोड़ लो वही संख्या ही आ जाएगी। ये बात समझ में आ रही इतनी आपको? बोलो ना, बोलो बच्चे, सबको आ रहा है समझ में? अच्छे तरीके से आ रहा होगा, कोई डाउट नहीं बन रहा होगा। जल्दी से लिख लो। तीसरा टाइप ये वाला इंपॉर्टेंट है और सेम ही सवाल हर बार आ रहा है, सेम ही सवाल आ रहा है हर बार। अब इसमें क्या कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ सवाल में ये कर सकता था, सवाल में क्या कर सकता था यहाँ पे कहता भैया इसका इकाई का अंक बताओ, इसका, इसका, तो हम क्या करते यहाँ भी दो की गुणा करते, यहाँ भी बच्चे दो की गुणा करते, यहाँ भी दो की गुणा करते और यहाँ भी दो की गुणा कर देते तो हमारा उत्तर फिर तीन दूनी छः हो जाता। बोलो समझ में आ रहा है? फिर हमारा उत्तर छः हो जाता अगर यहाँ पे दो लिखा होता। लेकिन आपको ये बेसिक बात समझ में आ गई होगी, मुझे पूरा विश्वास है ये बेसिक बात आपको समझ में आ गई होगी। सारा कुछ बेसिक ही होता है, मैथ में बहुत ज़्यादा कठिन चीज़ें नहीं पूछता, आप कितने बड़े लेवल का एग्जाम दे लीजिए, आपको बस उचित स्ट्रेटेजी के साथ पढ़ना है, ईमानदारी के साथ, मटरगश्ती नहीं करनी है, तो चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। बोलिए क्लियर है अच्छे तरीके से? हटा दें क्या? हटा देते हैं बच्चों, ध्यान से आ जाओ, हटाते हैं इसको, अगली बात पे आ जाओ ध्यान से। अगली बात जो मैंने बताया था factorial n equals to n बाहर निकाल के और फैक्टोरियल में एन माइनस वन कर दीजिए, उस वाली बात पे आ जाओ अब ध्यान से। जैसे कि क्वेश्चन हो सकता है क्या चीज़, फैक्टोरियल छः बटे फैक्टोरियल पाँच, ये क्वेश्चन हो सकता है, पूछ रहा है इकाई का अंक कितना होगा। तो इसमें इकाई का अंक निकालने के लिए हमको ये चीज़ सोल्व करनी आनी चाहिए, सिंप्लीफिकेशन में भी आ सकता है सवाल। तो इसमें क्या करना है ध्यान से देखो भाई, छः को मैं क्या लिख सकता हूँ, छः बाहर निकाल के फैक्टोरियल पाँच और बटे फैक्टोरियल पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल, उत्तर कितना आ गया छः, और यही हमारा आंसर है। यही इकाई का अंक है, ये सवाल का भी उत्तर है। इतना क्लियर है? बोलो यस और नो, सबको क्लियर है इतना? आगे आ जाओ, आगे आ जाओ बच्चे। अब अगला क्वेश्चन में इसमें क्या देख सकता हूं आपको, फैक्टोरियल सात बटे फैक्टोरियल पाँच, पूछ रहा है इकाई का अंक कितना आएगा, जल्दी बोलो, जल्दी इसका उत्तर बोलो जल्दी से बच्चे, इसका उत्तर जल्दी से बोलिए, जल्दी से इसका उत्तर बोलिए। आपके सामने सवाल लिखा हुआ है फैक्टोरियल सात बटे फैक्टोरियल पाँच, कितना उत्तर आएगा बोलिए, बोलो ना, ध्यान से बोलो, खूबसूरत तरीके से बोलो बच्चे, बहुत अच्छे लोग हैं, गजब के कमाल के लोग हैं। एक बार कमेंट करके बताओ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एक बार बोलो बच्चे, एक बार बोलो, सबको आ रहे हैं ना? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे इंसान है। देखो ध्यान से क्या करना है, सात इंटू छः फैक्टोरियल पाँच बटे फैक्टोरियल पाँच, यानी आपको ऐसा नीचे कर लेना जैसा नीचे वैसा ही फैक्टोरियल ऊपर छोड़ना है। अभी सात फैक्टोरियल छः करते तो दिक्कत थी, अब छः को आपने फिर छः बाहर निकाल के पाँच अंदर छोड़ दिया, तो सात छिंग बयालीस में से कितना आ गया, दो हमारा उत्तर आ गया। इकाई का अंक पूछ रहा है तो दो हमारा उत्तर आ गया। बोलो क्लियर है? अगला सवाल लिखते हैं आपके लिए, बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही खूबसूरत सा सवाल अगला लिख देते हैं। क्या सवाल हो सकता है? सवाल हो सकता है आठ फैक्टोरियल तीन बटे फैक्टोरियल दो, कितना उत्तर आएगा बोलो, जल्दी बोलो कितना उत्तर आएगा। सारे लोग जल्दी से उत्तर बताएंगे हमको, सब लोग जल्दी से उत्तर बताइए, बोलो बच्चे जल्दी से उत्तर कितना आएगा, बोलो जल्दी से बोलो, बोलो रे बोलो, जल्दी से बोलो, बोलो रे बोलो, जल्दी से बोलो, बोलो रे बोलो, सब लोग बताएंगे कितना आंसर आएगा। सब लोग बोलो भैया कितना उत्तर आएगा, सब लोग बोलो।
देखो बच्चे ध्यान से, आठ, तीन बाहर निकाल लो, बचेगा दो, और बचेगा दो से दो कैंसिल, आठ दिया चौबीस का चार आ गया, ठीक है। ये बहुत ही शानदार टाइप। अगला सवाल क्या हो सकता है, मैं लिख देता हूं फैक्टोरियल आठ माइनस फैक्टोरियल छः बटे फैक्टोरियल पाँच, इसका उत्तर कितना आएगा, इसका और बता दो एक बार, फिर आगे बढ़ जाएंगे, फिर कोई डाउट नहीं बचेगा, आगे बढ़ जाएंगे, फिर फिर आगे बढ़ जाएंगे। जल्दी से जल्दी से करिए भैया, जल्दी से करिए, सब लोग आओ ध्यान से। क्या करना है देखो, नीचे पाँच है, इसमें भी पाँच बुलाओ, इसमें भी पाँच बुलाओ, कैसे पाँच आएगा, आठ इंटू सात इंटू छः फैक्टोरियल पाँच और माइनस छः इंटू फैक्टोरियल पाँच बटे फैक्टोरियल पाँच। फैक्टोरियल पाँच कॉमन निकाल लिया तो यहाँ क्या बच गया, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन छः छिंग छत्तीस छः, और माइनस यहाँ भी कितना बच गया, पाँच फैक्टोरियल, तो छः यहाँ भी बच गया, और पाँच से पाँच कैंसिल, उत्तर कितना आ गया, जीरो आएगा इकाई का अंक। बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बोलो बच्चे एक बार आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मान के चलो इस सवाल में यहाँ पे प्लस होता, ये इतना समझ आया, मान के चलो यहाँ पे प्लस होता, अब प्लस होता इस सवाल के अंदर तो हम क्या करते, हम यहाँ प्लस लगा देते, यहाँ भी प्लस लगा देते और उत्तर फिर कितना हो जाता, फिर जीरो उत्तर हो जाता। बोलो ये समझ में आ रहा है आप, आपको नहीं आ रहा है, छः और छः बारह में दो उत्तर आ जाता। तो बिल्कुल भी डाउट नहीं पालना है, बहुत आसानी से, बहुत इत्मीनान से, बहुत धैर्य से समझना है, ठीक है। इस तरीके से unit digit कंप्लीट हुआ। आगे बढ़ता हूँ इसमें, आगे की कहानी, इसको लिखो एक बार जल्दी से, बहुत स्पीड में लिखो इसको जल्दी से भैया, सारे लोग, सारे लोग जल्दी से लिखो इसको, सारे के सारे लोग जल्दी से स्पीड में करेंगे। हो गया, खूबसूरत तरीके से हो गया ना, बहुत अच्छे इंसान है गजब के, ठीक है, ओके कर लीजिए जल्दी से इसको। आगे की कहानी चला रहे हैं, डिविजिबिलिटी रूल number system का थर्ड पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, गजब का है, पेपर में आ सकता है आपके लिए, ठीक है, पेपर में आ सकता है बच्चे। काली माता के भक्तों, बहुत गजब के लोग हैं आप लोग, देवता हैं एकदम से देवता, कुछ बहुत सुंदर देवियां भी हैं। सुंदर से मेरा मतलब है दिमाग से सुंदर, चेहरे से सुंदर नहीं पता मेरे को, दिमाग से सुंदर की बात कर रहे हैं। अगला आपका क्या आने जा रहा है बच्चे, डिविजिबिलिटी रूल यानी विभाज्यता का नियम। लिखते हैं इसको यहाँ पे, डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी रूल यानी भाज्यता कह लो या विभाज्यता कह लो, भाज्यता के नियम। यहाँ आपसे number system का शॉर्टकट चालू हो जाता है। number system को शॉर्ट में कैसे करते हैं, भाज्यता के नियम चालू हो रहे हैं। तो पहले बहुत बेसिक बातें आपको इसमें समझाते हैं, सुनिए ध्यान से, सब लोग ध्यान से सुनिए डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है। तो पहले पढ़ते हैं हम जीरो का डिविजिबिलिटी रूल। जीरो का क्या डिविजिबिलिटी रूल है, यदि आपके पास में कोई संख्या जैसे एक, उसमें आप जीरो का भाग देंगे तो आपका उत्तर अनंत आएगा। आपके पास में ग्यारह है, आप जीरो का भाग देंगे उत्तर अनंत आएगा। आपके पास में सत्ताईस है, जीरो का भाग देंगे उत्तर अनंत आएगा। यानी आपके पास में कोई भी नेचुरल नंबर है, अगर आप जीरो का भाग देंगे तो आंसर अनंत आएगा। ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा जीरो के बारे में क्या पता होना चाहिए, अगर आपके पास में जीरो है और आप किसी संख्या से भाग देते हैं तो आपका उत्तर जीरो आएगा। जीरो है किसी संख्या से भाग देते हैं आपका उत्तर जीरो आएगा। अगर आपके पास में कोई जीरो है और आप उसमें किसी भी संख्या से भाग देते हैं तो आपका उत्तर जीरो आएगा। इसका मतलब कहने का ये है कि आपके पास में जीरो है, अगर आप कोई भी नेचुरल नंबर से भाग देते हैं तो आपका उत्तर अनंत नहीं आएगा, कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। ये दूसरी बात। तीसरी बात क्या है कि अगर आप जीरो से ही जीरो में भाग देंगे तो ये अपरिभाषित आएगा, अपरिभाषित आएगा। इस बात को किसने बताया था? तो नागार्जुन ने बताया था। नागार्जुना, नागार्जुना कौन था? एक मैथमेटिशियन था। मैथमेटिशियन कहाँ का था? इंडिया का था। इंडिया का मतलब भारत का रहने वाला था। अब जीरो का डिविजिबिलिटी रूल यहीं से क्या बन गया? जीरो का डिविजिबिलिटी रूल ये बन गया कि यदि किसी संख्या में, यदि किसी संख्या में जीरो से भाग देते हैं तो इन्फिनिटी आता है, मतलब कि अनंत आता है, अनंत आता है। यदि किसी संख्या में, प्राकृतिक संख्या लिखते हैं, यदि किसी प्राकृतिक संख्या में, यदि किसी संख्या में जीरो से भाग देते हैं, यदि किसी प्राकृतिक संख्या से जीरो में भाग देते हैं, अब जीरो में भाग देने किसी संख्या से, यदि किसी प्राकृतिक संख्या से जीरो में भाग देते हैं तो उत्तर जीरो ही आता है। और यदि, और यदि जीरो से जीरो में भाग देते हैं तो क्या होता है? तो उत्तर अपरिभाषित आता है। तो उत्तर कैसा आता है? अपरिभाषित आता है। इंपॉर्टेंट बात है, लिखो इसको जल्दी से। जीरो का डिविजिबिलिटी रूल हमने आपको बताया, पेपर में भी यहां से सवाल आ जाएगा, आपको पता होगा कैसे बनना है। यहां से सवाल बन सकता है, ये सवाल भी बन सकते हैं। इसको एक बार जल्दी से लिखो, क्या हो गया ये चीज? जीरो का डिविजिबिलिटी रूल हो गया। इसका हेडिंग क्या है? इसका हेडिंग है जीरो का divisibility rule, divisibility rule of zero. Zero का डिविजिबिलिटी रूल, भाज्यता का नियम। मैं सारे के सारे भाज्यता के नियम पढ़ाने जा रहा हूं, सारी शॉर्ट ट्रिक्स इसी के अंदर आने जा रही हैं, ठीक है बच्चे? ठीक है मुन्ना, बोलो आ रहा है समझ में? आप जल्दी से इसको लिखेंगे, भाज्यता का नियम, जल्दी करिए इसको। जीरो का डिविजिबिलिटी रूल आप जल्दी से लिख लेंगे, लिखो जल्दी फटाक फटाक स्पीड में, बेहद आसानी से बहुत अच्छे तरीके से आप लोग लिखेंगे। हो गया क्या? हो गया बच्चे? ये वाली बात इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप छापा मार सकते हैं, ठीक है? हो गया ना? हटाएं क्या बोलो? जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी। जीरो का भाज्यता का नियम हो गया। आगे चलते हैं, अगली इंपॉर्टेंट बात पे आते हैं। काम की बातें हैं सारी की सारी जो बताने जा रहे हैं हम आपको, ठीक है? सब बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से, बहुत गंभीरता से। आपको हर एक चीज़ पता होना चाहिए, तभी गणित में कॉन्फिडेंस आएगा। चलिए सब लोग आ जाओ ध्यान से, अगली बात पे आ जाओ। अगली बात क्या है? एक का डिविजिबिलिटी रूल, एक का, वन का, एक का डिविजिबिलिटी रूल। अगली बात है एक का, एक को सुंदर बना देते हैं, ठीक है? एक का भाज्यता का नियम, एक का भाज्यता का नियम क्या है? सुनो ध्यान से। यदि किसी संख्या में, कोई संख्या है प्राकृतिक संख्या, उस प्राकृतिक संख्या में अगर आप एक से भाग देते हैं तो वही संख्या आ जाती है। ग्यारह में एक का भाग दे लो, वही संख्या आ जाएगी। यानी कि कोई नेचुरल नंबर एक का, नेचुरल हो इरेचुरल हो, जैसा भी हो, एक का भाग दे दो उसमें तो वो संख्या ही आ जाएगी, ठीक है? अगर, अगर एक के अलावा एक को छोड़कर, एक को छोड़ दो और एक में किसी और संख्या से भाग दो, दो से दो भाग नहीं जाएगा, ठीक है? किसी भी संख्या से आप भाग दो, चाहे क्या है, एन क्या है, एक को छोड़कर नेचुरल नंबर है, तो एक में किसी भी संख्या से दो तो भाग नहीं जाएगा, ठीक है? एक को छोड़कर एक में किसी से भी भाग दोगे तो भाग नहीं जाएगा। और यदि एक में एक से भाग दोगे तो उत्तर फिर एक आएगा, और यदि एक में जीरो से भाग दोगे तो उत्तर अनंत आएगा, यदि जीरो में एक से भाग दोगे तो उत्तर जीरो आएगा। ये वाली बात तो मैं जीरो में बता चुका हूं आपको, ठीक है? यहीं तक हमको इसमें क्या पढ़ना है कि यदि, यदि किसी प्राकृतिक संख्या में एक से भाग देते हैं, प्राकृतिक के स्थान पर कोई भी संख्या भी ले सकते हो, एक से भाग देते हैं तो उत्तर वही संख्या आ जाती है, वही संख्या आ जाती है, कॉमा। यदि एक को छोड़कर किसी अन्य संख्या से एक में भाग देते हैं तो यह अविभाज्य होता है, यानी भाग नहीं जाता है। और यदि एक से एक में भाग देते हैं तो उत्तर एक आता है। देखो तीनों लाइनों से सवाल आया पेपर में, कैसे आया बताता हूं। तो उत्तर एक आता है। यहां से यहां तक जो बात लिख रही है, पेपर में पूछा गया ऐसी कौन सी संख्या है जिसके द्वारा किसी भी संख्या में भाग दें तो वही संख्या आती है, तो उत्तर एक। ये सवाल आया। यहां से सवाल आया, यदि एक को छोड़कर किसी अन्य संख्या में एक से भाग देते हैं तो अविभाजित होता है। इसने पूछा था बताइए ऐसी कौन सी संख्या है जो केवल खुद से ही कटती है, बाकी किसी से नहीं कटती है, और वो एक अभाज्य संख्या भी नहीं है। तो ऐसा उत्तर था फिर एक, एक अभाज्य भी नहीं होता लेकिन खुद के अलावा किसी से कटता भी नहीं है, तो वो भी यहाँ से उत्तर सवाल आ जाता है। और एक से एक में भाग देने पर उत्तर एक आता है, तो सवाल आया था बताइए ऐसी कौन सी संख्या है जिससे उसी संख्या में भाग दें तो उत्तर भी उतना ही आता है, तो तब उत्तर क्या था, तब उत्तर एक था। ये तीनों सवाल पेपर में अलग अलग पूछे गए, एस एस सी में पूछे गए और ये यूपीएससी के सी सेट यानी I S C set में भी सवाल पूछा गया है। आप सोच लो कितनी छोटी बात कितने बड़े एग्जाम में पूछी जा सकती है। एक बार लिखो इसको, फिर आपके काम की बातें जो आपको रोज रोमांच पैदा करती हैं आपके अंदर, उनकी बात करने जा रहे हैं। लिखो जल्दी से, स्पीड से लिखो। हो गया क्या? लिख चुके क्या काली माता के भक्तों? हो गया क्या? जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी स्पीड में, स्पीड में लिखो, स्पीड में बच्चे, स्पीड में लिखो, सब लोग स्पीड में, स्पीड के साथ में लिखेंगे, ठीक है। मज़ा आएगा स्पीड में लिखोगे तो, स्पीड में लिखोगे तो मज़ा आएगा, मज़ा मज़ा, रश के कमर, हाँ मज़ा आ गया। है गाना सुना है आपने? सबने सुना है, सबने। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मज़ा आ गया। ऐसे खूबसूरत है। चलिए आ जाओ, ध्यान से आ जाओ, सवाल पे आ जाओ ध्यान से, सब लोग आ जाओ ध्यान से, आ जाओ ध्यान से, सब लोग आइए ध्यान से, ध्यान से आओ सब लोग। मैं आपसे क्या बताना चाहता हूं, दो का डिविजिबिलिटी रूल, सब लोग आओ ध्यान से। दो का डी आर लिख देता हूं तो समझ जाओ डिविजिबिलिटी रूल। तो मैं नीले पेन से लिखता हूं क्या, वह प्रत्येक संख्या, वह प्रत्येक संख्या दो से विभाजित होगी, दो से विभाजित होगी जिसका, जिसका ऐसे लिखता हूं, विभाजित होगी जिसका Unit digit, unit digit का मतलब आप क्या कहेंगे इसको, जिसका लास्ट डिजिट मतलब unit digit, जिसका लास्ट डिजिट दो से विभाजित हो, दो से विभाजित हो। समझ आ गया? वो ही दो से कटेगी। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल यहां ले लेते हैं, दो एक तीन पाँच चार, क्या दो से कटेगा? तो पूरे में भाग मत दो, आखिरी संख्या को काट के देखो ये कट रही है तो इसका मतलब रिमाइंडर जीरो आएगा, विभाजित है। समझ में आया? ऐसी मैं आपसे क्या कहता हूं, इसी धुन पे मैं आपसे कहता हूं कि वह प्रत्येक संख्या दो दूनी चार से विभाजित होगी जिसके लास्ट के टू डिजिट्स चार से विभाजित होंगे। जैसे एग्जाम्पल दो एक तीन पाँच चार, चार का भाग दो, क्या चार चौवन कटता है चार से? नहीं कटता, तो ये संख्या भी नहीं कटेगी क्योंकि इसमें आर दो आ रहा है। ठीक है, चार एकम चार, हाँ चार तीन बारह, दो आ रहा है, नहीं कटेगी। तीसरी बात क्या इंपॉर्टेंट है? तीसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वह प्रत्येक संख्या जो चार दूनी आठ से विभाजित हो सकती है जिसके लास्ट के तीन डिजिट्स आठ से विभाजित होंगे। एग्जाम्पल 1008, क्या आठ से कटेगा? तो आखिरी के तीन डिजिट देखो आठ से कट रहे हैं तो ये कटेगा, आठ जीरो आएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। ऐसे ही यही सारी कंडीशन अप्लाई आठ दूनी सोलह में क्या हो जाएगा? लास्ट के चार डिजिट। ठीक, ऐसे सोलह दूनी बत्तीस में क्या हो जाएगा? लास्ट के पांच डिजिट। ठीक है, ऐसे ये नियम आगे बढ़ता रहेगा। तो एक बढ़िया नियम है, यानी दो से वो कटेगा जिसका आखिरी का एक डिजिट दो से कटे, चार से वो कटेगा जिसके आखिरी के दो कटे, आठ से वो कटेगा जिसके आखिरी के तीन कटे, सोलह से वो कटेगा जिसके आखिरी के चार कटे। हमको एक से नौ तक के याद करने हैं। हम किस किस का याद कर चुके हैं अभी तक? जीरो का, वन का, टू का, फोर का और एट का। ठीक है, बाकी चर्चा करते हैं अभी। इसको लिखो पहले एक बार, सबकी चर्चा करेंगे आपसे। इसको लिखो जल्दी से, स्पीड में लिखो बच्चे, ध्यान से लिखो, बढ़िया मजा आएगा। इस पे पहले एक सवाल कराता हूं मैं, इन दोनों पे एक सवाल कराता हूं, उसके बाद मैं आपको आगे लेके चलूंगा। बढ़िया सुंदर खूबसूरत सा सवाल कराता हूं एक, ठीक है, जल्दी लिखो जल्दी से। हो गया, लिखो जल्दी से, सब लोग लिखेंगे स्पीड में, स्पीड के साथ लिखेंगे सारे के सारे, सारे के सारे बंदे स्पीड के साथ लिखेंगे, सारे के सारे बंदे बंदियां सभी स्पीड में लिखेंगे। चलिए हटाएं इसको। बहुत ही खूबसूरत सवाल है, आप लोगों से भी ज़्यादा खूबसूरत हैं चीज़ें। आप तो हैं ही खूबसूरत, लेकिन ये जो आप पढ़ रहे हैं ये महा खूबसूरत बात है। छोटी छोटी बात का फसाना बन रहा है दोस्तों, छोटी छोटी बात का। अभी छोटी सी बात बताई, उसका कैसे फसाना बनता है पेपर में आपको बताता हूं मैं। सब लोग ध्यान से आ जाओ, सब लोग ध्यान से आ जाओ बच्चे, सब लोग ध्यान से आ जाओ। क्या सवाल आया पेपर में एक बार? कोई संख्या कोई संख्या n इस प्रकार है कि एन स्क्वायर बराबर आखिरी के दो डिजिट दे रखे थे चौवन, तो बताइए संख्या, तो बताइए संख्या एन के कितने मान संभव हैं, ये सवाल है। तो बताइए संख्या एन के कितने मान संभव हैं, ये क्वेश्चन बढ़िया सा, आप इसको एक बार करके बता सकते हैं तो बताइए जल्दी से। कोई संख्या एन इस प्रकार है कि यदि एन स्क्वायर करोगे तो आपका उत्तर के लास्ट के दो डिजिट आएंगे चौवन, तो कह रहा है तो बताओ संख्या एन के कितने मान संभव हैं। Then find how many values are possible for the number n. If a number n is such that n square equals to last two digit 54, then find how many values are possible for n. ये सवाल है आपसे, ठीक है, खूबसूरत सा सवाल है और इसके ऑप्शंस भी मैं आपको दिए देता हूँ। पहला ऑप्शन मैंने दिया आपको ज़ीरो, दूसरा दिया मैंने आपको दो या एक, दूसरा तीसरा दिया मैंने आपको दो और तीसरा दिया मैंने आपको तीन, चौथा दिया मैंने आपको आ, तीन, तो ये तो चौथा हो गया, ई दे देता हूँ मैं आपको नोटा, इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। ये मैंने आपको पांच ऑप्शंस इसके दे दिए हैं, ठीक है। करो सब लोग, बताओ मेरे को कितना उत्तर आएगा, बोलो जल्दी से, सारे के सारे बोलो ना उत्तर, जल्दी बताओ भैया, जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी बोलो, अच्छे तरीके से बोलो, खूबसूरत तरीके से बोलो, उत्तर बोलो। ऐसे काम ना चल पाएगा, उत्तर नहीं बोलोगे तो काम ना चल पाएगा, उत्तर तो बोलना पड़ेगा, उत्तर तो बच्चे बोलना पड़ेगा, उत्तर नहीं बोलोगे तो काम ना ही चल पाएगा। सब लोग आ जाओ ध्यान से, कैसे हो सकता है सवाल, सब लोग आ जाओ भैया, सब लोग आ जाओ ध्यान से, कैसे बन सकता है सवाल, सब लोग आ जाओ, देखो ध्यान से, ऐसे बन सकता है। इसने कहा है कि जब आप एन का वर्ग करते हो तो आखिरी का टू डिजिट्स आता है फाइव फोर। चलिए आप एक बात बताइए कि जो, जो भी ये जितनी बड़ी संख्या है इसका आखिर में आ रहा है चार। अब चार जब आखिर में आ रहा है तो इसका मतलब जो संख्या एन होगी, वो जो संख्या एन होगी उस एन का आखिर का जो डिजिट आएगा वो या तो दो आएगा या तो आठ आएगा। बोलो भाई, चार कब आ सकता है किसी भी संख्या के वर्ग में? जब आ सकता है जब उस संख्या में या तो दो आ रहा हो आखिर में, या तो च-, आठ आ रहा हो। भाई या तो दो दूनी चार आ सकता है, भाई बारह हो, बाईस हो, दो सौ बयालीस हो, तो इसका गुणा दो बार करोगे तो आखिर में चार बन सकता है। या आठ हो, जैसे कोई संख्या आठ है और गुणा इसमें भी आठ है तो फिर आठ अट्ठे चार आ सकता है, या यहाँ पे दो हो यहाँ पे दो तो दो दूनी चार आ सकता है। जब भी वर्ग करोगे, वर्ग का मतलब उसी संख्या की दो बार गुणा करना, तो वो संख्या ऐसी होगी जिसके आखिर में या तो दो होगा तब उसकी दो बार गुणा पर करने पर चार आ सकता है, या वो संख्या के लास्ट में आठ होगा तब उसकी दो बार गुणा करने पर चार आ सकता है, क्योंकि या तो आठ अट्ठे चौंसठ का इकाई का अंक चार है या दो दूनी चार में इकाई का अंक चार है। तो एक बात साफ हो गई कि एन के लास्ट में या तो दो आ रहा है या एन के लास्ट में आठ आ रहा है। इसका मतलब है कि एन का लास्ट डिजिट या तो दो है या फिर एन का लास्ट डिजिट आठ है। अभी मैंने बताया था अगर किसी संख्या का लास्ट डिजिट दो से कटता है तो वो संख्या भी दो से कटती है। अब आप देख रहे हैं कि एन में या तो आखिर में दो आएगा या तो एन के आखिर में आठ आएगा, यानी एन का लास्ट डिजिट या तो दो है या तो आठ है। अब दो हो या आठ हो, संख्या तो दो से कटेगी। इसका मतलब मैंने एक बात और समझ में आ गई कि संख्या एन, संख्या एन दो से विभाजित है। ये बात समझ में आ गई भाई। या तो आठ आ जाए तो भी दो से कटेगा और दो आ जाए तो भी दो से कटेगा, दो आ जाए लास्ट में तब भी दो से कटेगा, आठ आ जाए तब भी दो से कटेगा। मतलब कि संख्या एन दो से विभाजित है, तो इसका मतलब संख्या एन का वर्ग चार से विभाजित होगा। बोलो इस बात को, ये बात समझ में आती है कि नहीं आती? भाई अगर कोई भी संख्या दो से कटती है, कोई भी संख्या, whatever number you want to get, आप मान लो छः है, छः दो से कटता कटता है तो छः का वर्ग छत्तीस, फिर चार से कटेगा दो के वर्ग से। भाई छः का वर्ग छत्तीस, दो का वर्ग चार, चार नहीं छत्तीस कटेगा। अगर कोई संख्या दो से कट रही तो उसका वर्ग चार से कटेगा। भाई मानो चलो मैंने लिखा ना, मैंने लिखा चौदह दो से कटता है, तो भाई इसका मतलब इसका वर्ग करोगे चौदह गुणा चौदह, तो फिर ये वाला दो से कटता है तो ये वाला भी दो से कट जाएगा, दो दूनी चार से कट जाएगा, सिंपल बात है। तो यानी अगर संख्या एन दो से कटती तो एन स्क्वायर चार से कटेगा, और एन स्क्वायर अगर चार से कटेगा तो इसका मतलब है कि लास्ट के टू डिजिट उसके चार से कट रहे होंगे, एन स्क्वायर के लास्ट टू डिजिट्स चार से विभाजित होंगे। भाई अगर संख्या एन स्क्वायर चार से कटती है तो चार का नियम मैंने क्या बताया था कि उसके आखिरी के दो अंक चार से कटेंगे। अब एन स्क्वायर के आखिरी के दो अंक कितने दे रखे हैं? चौवन। क्या चौवन चार से कटता है? तो चौवन चार से नहीं कटता। इसका मतलब एन कोई भी संख्या हो ही नहीं सकती, ए ऑप्शन सही है, अर्थात संख्या एन का कोई मान संभव नहीं है। लिखो एक बार जल्दी से, लिखो एक बार जल्दी से बच्चे, सारे के सारे लोग जल्दी से लिखो इसको। भाई संख्या एन स्क्वायर में आखिर में चार आ रहा है, इसका मतलब एन के आखिर में दो आएगा या आठ आएगा, मतलब एन दो से कटेगा। जब एन दो से कटेगा तो एन का वर्ग चार से कटेगा, एन का वर्ग चार से कटेगा तो एन के वर्ग का जो भी मान होगा उसके आखिर के दो अंक चार से कटेंगे। आखिर के दो अंक चौवन दे रखे हैं, वो चार से नहीं कटते, तो संख्या इसका मतलब एन हो ही नहीं सकती कोई भी, ऐसी कोई संख्या संभव ही नहीं है जिसके वर्ग में आखिर में पाँच और चार आ जाएँ दो अंक। ये बात समझ में आनी चाहिए। बोलो यस और नो, सबको आना चाहिए समझ में, कोई डाउट नहीं बनना चाहिए। बहुत ही सरल बात आपको बढ़ा रहे हैं, बहुत ही सरल चीज़ें आपको बताने लग रहे हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं है यहाँ पे जो आपके लिए बहुत कठिन हो, ठीक है।
जल्दी जल्दी लिखो। यानी वो संख्या किसी के वर्ग में आखिर में आ ही नहीं सकती जो चार से ना कटे। अगर वो संख्या के आखिर में ऐसा संख्या दे रखा है जो कि दो से विभाजित होता हो। जैसे मैं क्या बता रहा हूं, मैं आपको थोड़ा सा इसको डिटेल करता हूं, एक बार लिख लो इसको। हो गया ना? चलो आओ ध्यान से, मैं इस बात को डिटेल्ड करता हूं, सुनो ध्यान से कैसे क्या मैं बताना चाहता हूं आपको। एक बार ध्यान से सब लोग सुनिए, एक बार सब लोग ध्यान से सुनेंगे, ठीक है ना? सब लोग ध्यान से सुनेंगे एक बार, बहुत ध्यान से, इत्मीनान से, प्रेम के, प्रेम के अधीन होकर सुनेंगे, प्रेम के अधीन होकर सुनेंगे। क्या सुनेंगे सुनो, मैं आपसे ये बता रहा हूं बच्ची, मैं आपसे ये बता रहा हूं कि किसी भी संख्या का अगर इकाई का अंक, किसी भी संख्या का इकाई का अंक, पहले छोटे से बात करता हूं, जीरो है तो क्या ये संख्या पूर्ण वर्ग हो सकती है? यस हो सकती है, हाँ हो सकती है, राइट लगा देते हैं, राइट। भाई जीरो किसी के लास्ट में आ सकता है पूर्ण वर्ग के लास्ट में? एक संख्या की बात करें, दो की करेंगे अभी जी, तो आ सकता है भाई, दस के में आता है, दस का वर्ग क्या होता है? सौ होता है, तो सौ में तो आखिर में जीरो आ रहा है, बीस का चार सौ होता है, जीरो तो आ सकता है किसी भी वर्ग के लास्ट में। एक आ सकता है, एक भी आ सकता है, इक्यासी में एक है, इक्यासी पूर्ण वर्ग है, बोलो हाँ है ना, नौ में इक्यासी, इक्यासी पूर्ण वर्ग है, तेरह सौ इकतीस तो घन है, खैर एक आ सकता है, इक्यासी से सिद्ध होता है। दो आ सकता है क्या? दो, किसी भी संख्या का पूर्ण वर्ग दो हो सकता है क्या? जैसे कि कोई भी संख्या बताओ आप, बारह पूर्ण वर्ग है ना, कोई भी पूर्ण वर्ग है बस जिसके लास्ट में दो आता हो। भाई मैंने सौ बता दिया, सौ में जीरो आ रहा है पूर्ण वर्ग है, इक्यासी बता दिया एक आ रहा है पूर्ण वर्ग है, लेकिन और कोई मुझे उदाहरण दे दो जिसके आखिर में दो आता है, तो दो कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकता। अगर किसी संख्या के लास्ट में दो आ रहा है तो ये संख्या कभी पूर्ण वर्ग नहीं होगी। तीन हो सकता है क्या? तीन भी नहीं हो सकता। कोई भी संख्या मुझे नहीं बता सकते जिसका आखिर में तीन आ रहा हो और ये पूर्ण वर्ग हो, फुली स्क्वायर हो। चार हो सकता है, चार तो हो सकता है, चौंसठ में देखो, चौंसठ आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ है ना, चौंसठ में आखिर में चार आ रहा है, चौंसठ पूर्ण वर्ग है, बिल्कुल है। पाँच पच्चीस है, देखो उदाहरण के रूप में हमारे पास पच्चीस है, पच्चीस में पाँच आता है और देखो पूर्ण वर्ग है। छः आ सकता है क्या? छत्तीस है उदाहरण हमारे पास, छत्तीस में छः आ रहा है। इकाई का अंक, अगर इकाई के अंक की बात कर रहा हूं मैं, अगर इकाई का अंक जीरो है तो पूर्ण वर्ग होगा, एक है तो होगा, चार है, पाँच है, छः तो होगा, सात हो तो नहीं होगा, आठ हो तो आठ पे भी नहीं होगा। बता दो मेरे कोई उदाहरण आठ का जिसमें आखिर में आठ आता और पूर्ण वर्ग हो ही नहीं सकता। नौ, नौ हो सकता है, उनचास है, उनचास सात का वर्ग है, उसमें नौ है आखिर में। यानी अगर किसी संख्या के आखिर में जीरो एक चार पाँच छः है तो वो संख्या के पूर्ण वर्ग के लास्ट में हो सकते हैं, लेकिन ये वाली जिनकी साइक्लिसिटी चार है वही नंबर है, देख लो दो तीन सात आठ, ये कभी भी पूर्ण वर्ग के काम नहीं कर सकते। अब दो अंकों की बात करता हूं मैं, क्या किसी संख्या के पूर्ण वर्ग के लास्ट में बारह हो सकता है? भाई ये संख्या बारह है, इसका मतलब दो है, दो का मतलब ये है अगर कोई संख्या दो बारह आ रहा है लास्ट में तो भाई यहीं से कैंसिल होगी संख्या, आखिर में दो आ रहा है तो पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती ये संख्या। बोलो अगर कहीं बत्तीस है तो पूर्ण वर्ग होगी, भाई दो आ रहा है लास्ट में बिल्कुल नहीं होगी।
और अड़तीस है तो होगी, नहीं होगी बिल्कुल भी। अड़तालीस है तो होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। मान के चलो चौदह है, चौदह है तो होगी क्या भाई? पहले तो यहाँ से पता चल गया हाँ जी हो सकती है। अब चौदह है तो इसका मतलब वो संख्या दो से कटती होगी। अब दो से कटती होगी तो उसका वर्ग जो है वो चार से कटता होगा। वर्ग चार से कटता होगा मतलब आखिर के दोनों अंक चार से कटते होंगे। क्या ये चार से कटते हैं? नहीं कटते। आपने कहा चौदह तो चार से नहीं कटता, तो इसका मतलब चौदह भी किसी के लास्ट में नहीं आ सकता। चौबीस, मैंने कहा चौबीस, भाई चौबीस में आपने देखा चौबीस आ रहा है, मतलब कि संख्या दो से कटती होगी। दो से कटती होगी तो उसका वर्ग चार से कटता होगा, वर्ग चार से कटता होगा तो आखिरी के दो अंक भी चार से कटते होंगे, कट रहे हैं तो ये किसी के अंक लास्ट में आ सकता है। मैंने कहा छत्तीस, भाई छत्तीस दो, दो से कट रहा है, इसका मतलब संख्या का वर्ग चार से कटता होगा। जब संख्या का वर्ग चार से कटता होगा तो आखिरी के दो अंक चार से कटते होंगे। अब छत्तीस जो है वो दो अंक चार से कटते हैं, चार नहीं छत्तीस पक्का कटते हैं। समझ में आ रहा है ना कहानी? अड़तालीस, आठ, अड़तालीस तो आ ही नहीं सकता क्योंकि आठ इकाई का अंक से ही बात कैंसिल हो गई। अच्छा जी, मैंने और क्या कहा? मैंने कहा जी बावन, बावन दो से कैंसिल हो गया बात। देखो बहुत आसानी से आप उड़ा सकते हैं चीज़ों को, ठीक है, बहुत आसानी से आप उड़ा सकते हैं। मैंने कहा, मैंने कहा क्या चीज़, मैंने कहा आपसे, मैंने कहा आपसे, आ, मैंने कहा आपसे किसी के लास्ट में अस्सी आ सकता है? आपने कहा अस्सी जीरो तो आ सकता है, अस्सी तो आ सकता है, अस्सी आठ मतलब दो से कटती है, दो से कटने का मतलब वर्ग चार से कटेगा, वर्ग चार से कटने का मतलब आखिरी के दो अंक चार से कटेंगे, अस्सी चार से कट रहा है, इसका मतलब वर्ग हो सकता है। तो ऐसी संख्या वर्ग नहीं हो सकती, ऐसी संख्या वर्ग नहीं हो सकती, ऐसी संख्या वर्ग हो सकती है। अब इस चीज़ के क्या फ़ायदे हैं मैं आपको बताने जाऊंगा, अगला क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। एक बार इसको जरा लिख लो, आपको समझ तो आ गया होगा ये बात मैं क्या बोल रहा हूँ इतनी देर से। जल्दी लिखो, जल्दी स्पीड में लिखो भैया, स्पीड में लिखो मुन्ना, स्पीड में लिखो। सवाल कराता हूँ क्या लिखो, पहले बताता हूँ क्या सवाल आ रहा है आपके आगे। बहुत ही खूबसूरत सा सवाल आ रहा है, बहुत ही सुंदर सा सवाल आ रहा है, बहुत ही सुंदर सवाल आने लग रहा है, बहुत ही सुंदर, ठीक है, बहुत ही सुंदर। हटाऊं क्या? हटाऊं बोलो, हटा दें? चलो देखो, जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी। ये वाले इकाई के अंक आ सकते हैं किसी के भी पूर्ण वर्ग में, ये वाले नहीं आ सकते, ये वाले भी नहीं आ सकते, ये वाले भी आ सकते हैं। देखो कैसे सवाल आता है पेपर में, आपने देखा होगा अक्सर ऐसा सवाल आता हुआ। क्वेश्चन क्या, बताइए, बताइए निम्न में से, निम्न में से कौन सी संख्या, कौन सी संख्या एक पूर्ण वर्ग है, पूर्ण वर्ग है। और ऑप्शन मैं आपको दिए देता हूं, बारह सौ तिरानवे, बारह सौ चौरानवे, बारह सौ छियानवे, बारह सौ अट्ठानवे। हमको बताना है कौन सी एक संख्या है वो पूर्ण वर्ग होगी। जल्दी बताओ इनमें से कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग होगी, इन चारों में से कौन सी होगी कौन सी नहीं होगी, ये मुझे जल्दी से आप बताएंगे। सारे के लोग, सारे के सारे जल्दी से बताएंगे, सारे के सारे लोग जल्दी से इस सवाल का उत्तर देंगे। जल्दी से बच्चे, जल्दी से उत्तर देंगे, जल्दी से, जल्दी से उत्तर देंगे सब लोग, बहुत जल्दी से। देखो ध्यान से कैसे भाई, किसी भी संख्या के लास्ट में दो तीन, दो नहीं आ सकता, तीन नहीं आ सकता, सात नहीं आ सकता, आठ नहीं आ सकता। तो इसमें तीन आ रहा है तो ये संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होगी। चार पे हो सकती है, छः पे हो सकती है, इसमें आठ आ रहा है, नहीं होगी। देखो आठ है इस पर। अब इसके आ जाते हैं आखिरी के दो डिजिट। ये इसका मतलब ये संख्या दो से कटती है, इसमें चार दो होगा या आठ होगा, मतलब संख्या ये दो से कट रही है, तो इसका वर्ग चार से कटता होगा, यानी ये चीज़ चार से कटती होगी। अब ये चीज़ चार से कटेगी तो आखिरी दो अंक चार से कटने चाहिए। क्या चौरानवे चार से कटता है? नहीं कटता, तो ये उत्तर भी गलत हो गया। तो यही बचा, यही उत्तर सही है। वैसे भी आप देख लो छियानवे चार से कटता है, तो ये संख्या पूर्ण वर्ग हो जाएगी। तो ऐसे करके आप ऑप्शन एलिमिनेट करके बता सकते हो। ऐसे सवाल पेपर में अक्सर आते हैं, इस तरीके से इन सवालों को आपको करना होता है। बोलो क्लियर है, समझ आया? देखो डिविजिबिलिटी रूल से कितने फायदे हैं आपको, जल्दी लिखो, आगे बढ़ता हूँ फिर मैं, जल्दी जल्दी लिखो, आगे बढ़ता हूँ। हो गया, चलो हटाते हैं इसको, हटाते हैं इसको, जल्दी से हटा देते हैं, जल्दी लिखो जल्दी से। कैसे किया मैंने सबको समझ आया। तीन नहीं आ सकता और आठ पहले और चौथा तो वैसे ही कैंसिल हो गया, तीन आठ आ ही नहीं सकते वर्ग के लास्ट में। ये इसलिए कैंसिल हो गया क्योंकि आखिरी के दो अंक चार से नहीं कट रहे। भाई संख्या तो ये दो से कटती होगी जिसका भी ये वर्ग है, अब संख्या दो से कटती होगी। अबे यार बारह सौ चौरानवे कुछ लोग नहीं समझ पा रहे क्या अभी, बारह सौ चौरानवे ये किसी संख्या का वर्ग है, तो मतलब इस संख्या के लास्ट में या तो दो होगा या तो आठ होगा, यानी ये संख्या दो से कटती है। एन जो है एन दो से कटती है तो एन का वर्ग चार से कटता होगा। चार से कब कटेगा? जब चौरानवे भी चार से कटे, ये नहीं कटता तो संख्या है, इसका मतलब गलत है ये एन। ये काम किया है बस मैंने, वो सवाल वो इसीलिए तो कराया था। चलो आगे आ जाओ, आगे आ जाओ ध्यान से, क्या चीज़, आगे आ जाओ ध्यान से। तीन का divisibility rule, D R of three, पहले लिख देता हूं क्यों होता है वो बताता हूं फिर आपको। वह प्रत्येक संख्या, वह प्रत्येक, पहले एक काम करो, इसको बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूं कि ये उसी में काम आने वाली है। अंकों का योग, इसको समझो पहले, अंकों का योग, फिर तीन का डिविजिबिलिटी रूल बताऊंगा क्योंकि इसके कारण से ही वो होगा। वो रूल ये है कि वो प्रत्येक संख्या तीन से कटेगी जिसके अंकों का योग तीन से कटता हो। तो अंकों का योग क्या होता है वो समझो पहले। जैसे मैंने आपके सामने लिखा बारह, इसके अंकों का योग बताना है आपको, ठीक है। चौदह, तेईस, तिरसठ, छः सौ तैंतालीस, इसका बताना है, इसका बताना है, इसका, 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 इसका। ठीक है, ये मैंने आपके सामने कुछ संख्या लिखी, इनके अंकों के योग हमको बताने हैं। ठीक है, आओ करना चालू करते हैं। सबको इसी से समझ में आ जाएगा, सब लोग पहले एक बार ध्यान से समझ लो भाई। अंकों का योग बोला अंकों का जोड़, दो और एक कितना आएगा, तीन आएगा अंकों का योग। बोलो समझ आया इसका, सही है? साथ के साथ कमेंट करते रहो, बताओ। चार और एक पाँच आएगा, तीन दो पाँच आएगा, छः तीन नौ आएगा, छः चार दस तीन तेरह, तेरह में तीन और एक चार। बोलो इतना समझ में आया, चार क्यों आया? ऐसे आया छः और चार दस तीन तेरह, छः चार दस तीन तेरह, भाई छः और चार दस तीन कितना आ गया, तेरह, फिर तेरह में तीन और एक कितना हो गया, चार हो गया, ऐसे आया। छः पाँच ग्यारह बारह तेरह, फिर तेरह हो गया, तेरह में तीन एक कितना हो गया, चार। बोलो इतना समझ आ रहा है यहाँ तक, इतनी कहानी समझ में आ रही है? बोलो यस और नो। ऐसे यहाँ कर लो, दो और एक तीन और तीन छः, और नौ और छः पंद्रह में पाँच और एक छः। बोलो इतनी कहानी समझ में आ रही है, यस और नो? बताओ यहाँ तक आ गया समझ में, जोड़ समझ आ गया भाई, दो और एक तीन और तीन छः, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह में पाँच और एक कितना हो गया, छः हो गया। इतना समझ आ गया यहाँ तक, क्लियर, ओके। नेक्स्ट, ये सेकंड फर्स्ट टाइप था यहाँ तक, यहाँ तक फर्स्ट टाइप है, फिर यहाँ से आगे सेकंड टाइप है। दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मैं सारे सवाल करके दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पे कितना आया अंकों का योग, सामान्य तरीके से तीन आ गया। यहाँ पे देखो दो और एक तीन और नौ और तीन बारह, नौ और दो ग्यारह और एक बारह, बारह में कितना आ गया, तीन ही आ गया। नौ दूनी अठारह, उन्नीस बीस और एक इक्कीस, इक्कीस में दो और एक कितना आ गया भाई, इक्कीस आया जोड़, इक्कीस में दो और एक कितना आ गया, तीन आ गया। एक दो तीन चार पाँच छः नौ छः चौवन, पचपन छप्पन सत्तावन अट्ठावन, अट्ठावन में आठ पाँच तेरह, तेरह में तीन और एक कितना आ गया, चार आ गया। नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः नौ छः चौवन, चौवन और तीन सत्तावन आया। सत्तावन में कितना आया, सात पाँच बारह, और सात पाँच बारह में दो और एक तीन। बोलो ये तीन समझ में आया, हाँ या ना? ये चीज़ समझ में आ रही है आपको? अब मैं आपसे क्या बताना चाहता हूँ कि देखो जैसे ही नौ यहाँ पे दो एक था तब भी तीन आ रहा था, नौ दो एक था तब भी तीन आ रहा था, दो एक था तब भी तीन आ रहा है, दो एक था तब भी तीन आ रहा है। इसका मतलब नौ के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा अंकों के योग पे। बोलो हाँ या ना? तो यहाँ से क्या बात समझ में आई, लिखो नोट डाल के, लिखो जल्दी। यदि किसी संख्या में, यदि किसी संख्या में नौ आता है लिखो, यदि किसी संख्या में नौ आता है, अरे सब कॉपी पेन लेके बैठो ना, लिखो उस पर, बिल्कुल ऑफलाइन क्लास के तरीके से पढ़ो। यदि किसी संख्या में नौ आता है तो उसे अंकों के योग में समाहित नहीं करते हैं। If there is nine between a number then we can we can't include nine in sum of digit, क्योंकि क्योंकि नौ का अंकों के योग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, because there is no effect of nine on sum of digit, क्योंकि नौ का अंकों के योग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, because there is no effect of nine on sum of digit. तो इसका मतलब अब आगे ध्यान क्या रखना है हमको, आगे क्या ध्यान रखना है, सब लोग आ जाओ ध्यान से, सब लोग ध्यान से आ जाओ, सब लोग आ जाओ ध्यान से बच्चे, सब लोग ध्यान से आ जाओ, सब लोग ध्यान से आ जाओ, सब लोग आ जाओ ध्यान से, सब लोग आ जाओ बच्चे ध्यान से, ठीक है, सब लोग आ जाओ ध्यान से। दो और एक तीन, नौ को छोड़ दो, दो और एक तीन, नौ को छोड़ दो, दो और एक तीन, नौ जितने भी हैं उनको सबको छोड़ दो, मेरे को कोई मतलब नहीं। दो और एक तीन, नौ को छोड़ दो, दो और एक तीन तीन छः, नौ को छोड़ दो, नौ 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 नौ, दो और एक तीन, बस नौ को जोड़ना ही नहीं है। अब देखो यहाँ छः और तीन, नौ को छोड़ दो, पाँच और चार, नौ को छोड़ दो, सात और दो, नौ को छोड़ दो, कितना बचा एक। जोड़ भी हो रहा है कहीं पे नौ तो उसको भी छोड़ दो। छः और तीन नौ था मैंने अलग कर दिया, पाँच चार नौ बना वो अलग कर दिया, सात दो नौ करा अलग कर दिया, जोड़ भी लो तब भी उत्तर एक ही आना है। छः और तीन नौ, नौ तीन अठारह, नौ तीन सत्ताईस, अट्ठाईस में आठ और दो दस और दस में एक जीरो दो। इसमें देखो छः और तीन नौ, ठीक, पाँच और चार नौ, कौन बच गया सात, नौ नौ नौ, सबको मत काट के जीरो मत लिख देना, एक बाकी का नौ लिख देना फिर यहाँ पे, सब काट के उड़ा के जीरो कर दो ना, नौ छोड़ दो लास्ट में फिर, ठीक है। जैसे यहाँ छः और तीन नौ, सात दो नौ, आठ एक नौ, इस नौ को लिख दो यहाँ, एक बचा तो कभी उसे भी काट दो, उसे भी काट के जीरो कर दो ना, नौ लिख दो फिर वहां पे। सही, क्लियर, अंकों का योग समझ में आया, आ गया, लिखो जल्दी से। फिर मैं आपको तीन का डिविजिबिलिटी रूल पढ़ाऊंगा। अच्छा टाइम हो गया, ठीक है, चलो इतना आप करिए, इतना आप करिए, अंकों का योग, इतनी बात आपको समझ में आ गई। तीन का डिविजिबिलिटी रूल और उस पर आधारित सवालों को मैं आपको कल की क्लास में लेके चलूंगा। तीन के जैसा ही नौ का डिविजिबिलिटी रूल होगा, क्या सवाल आएंगे, कैसे आएंगे, इसको आप लिख लो पहले, इसको समझ लो, कोई डाउट हो तो कल पूछ लेना मेरे से, ठीक है, कमेंट कर देना, मैं एडमिन में चेक करा के आपको बता दूंगा, ठीक है। Okay, take care, bye bye, जय हिंद।